आज मैं आपके साथ trendy V neck collar design share करने वाली हूँ। ये neck design दिखने में जितनी सुंदर है, बनाने में उतनी ही आसान है। सारे स्टेप्स फॉलो करने के लिए वीडियो में एंड तक बने रहें। neck design के लिए मैंने ये पेस्टिंग पेपर लिया है, इसको हमें चौड़ाई में फोल्ड करना है। अब यहाँ वी नेक कॉलर में गले की चौड़ाई हम साढ़े तीन इंच रखेंगे। इस तरीके से साढ़े तीन इंच पे निशान लगाएं और लंबाई में हमें तेरह इंच पे निशान लगाना है। अब देखिए यहाँ पर हम जो कॉलर बनाएंगे उसकी चौड़ाई हम एक इंच रखेंगे और उसमें हम ये लेस भी लगाएंगे, तो टोटल यहाँ पर चौड़ाई जो बनेगी कॉलर की वो सवा इंच रहेगी। तो सवा इंच का इस तरीके से आधा करके और यहाँ पर निशान लगाएं और ऊपर से लेके नीचे तक इस तरीके से ग्लास शेप में मिला लें। गले की जो लंबाई है वो सात इंच रहेगी, तो सात इंच पे हम इस तरीके से निशान लगा देंगे। अब इस नेक लाइन को हमें बाहर की तरफ से एक इंच चौड़ा रखना है और इस पेस्टिंग पेपर की cutting करनी है। देखिए जैसे मैंने दिखाया है इस तरीके से इस नेक लाइन की cutting कर लें। अंदर की तरफ से cutting करने के बाद जो हमने सात इंच पे निशान लगाया है वहाँ भी कट कर लें। ये बीच में पैच आएगा। इस तरीके से हमें इस पेस्टिंग पेपर की cutting करके और इसे कपड़े के ऊपर चिपकाना है। देखिए बीच का जो पैच है उसको मैंने इस तरीके से चिपकाया है। इसको कवर करने के लिए भी एक्स्ट्रा कपड़ा लेना है और जो शेप यहाँ पर दिख रहा है तो सिलाई लगाने में हमें आसानी हो इसके लिए हम इस तरीके से पहले निशान लगा देंगे। इसे निशान लगाने के बाद यहाँ पर पहले एक बड़ी सिलाई लगा दें और इन दोनों कपड़ों को आपस में जोड़ दें। अब देखिए ये जो हमने ग्लास शेप कट किया है इसको बाहर की तरफ से जो कपड़ा है उसे फोल्ड कर लेना है। अब बैक पैनल में भी हमें नेक कट करना है। बैक पैनल में गले की चौड़ाई सेम रहेगी साढ़े तीन इंच और गले की लंबाई सिर्फ हमें आधा इंच तक कट करनी है। आधा इंच तक इस तरीके से हल्का सा गोलाई वाला शेप देके और इस नेक की cutting कर लें। अब हम इस neck design को स्टिच करना स्टार्ट करेंगे। देखिए पहले हमें फ्रंट पैनल लेना है। फ्रंट पैनल पर ये ग्लास शेप को स्टिच करना है, तो इससे पहले इसको फोल्ड करके और बीच का निशान लगा दें जैसे ये बिल्कुल सेंटर में स्टिच हो।
अब देखिए फ्रंट नेक का जो कपड़ा है उसे मैंने सीधा रखा है। सीधे साइड में हमें ये पेस्टिंग पेपर बिल्कुल बीच में सेट करना है और इस ग्लास शेप को अंदर की तरफ से सिलाई लगानी है। इसे पहले सेंटर से एक बड़ी सिलाई लगाकर यहाँ पर फिक्स कर लें और उसके बाद ग्लास शेप को अंदर की तरफ से सिलें। पेस्टिंग पेपर के बिल्कुल पास में हमें सिलाई करनी है। पूरे में सिलाई लगाने के बाद अंदर की तरफ से जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसे कट कर लें। आधा इंच कपड़ा छोड़ना है, बाकी कपड़ा कट कर लें। दोनों कोनों पर भी बिल्कुल एंड तक कट लगाएं और इस पेस्टिंग पेपर को पीछे की तरफ घुमाएं। ग्लास शेप नेक तैयार हो चुका है। अब देखिए बैक का जो नेक है वहाँ भी हम सेम साइज़ की इस तरीके से पट्टी लगाकर और इस राउंड नेक को सिलाई लगाकर और तैयार करेंगे। बैक नेक तैयार होने के बाद हमें फ्रंट और बैक को आमने सामने रखकर और शोल्डर लाइन से जोड़ना है। देखिए जैसे हम सिंपल नेक तैयार करते हैं और बैक और फ्रंट को जोड़ते हैं, सेम उसी तरीके से हमें यहाँ शोल्डर लाइन को जोड़ना है। अब पूरा नेक इस तरीके से तैयार करने के बाद हमें यहाँ पर पहले लेस लगानी है। अब देखिए जो कॉटन लेस मैंने यूज़ करी है उसमें सिलाई लगाने वाला जो हिस्सा है वो बहुत ही कम है, इसलिए मैंने मशीन में हाफ प्रेशर फुट यूज़ किया है। अब ग्लास शेप के नीचे इस लेस को रखें और किनारी पर सिलाई लगाकर पूरे नेक पर ये लेस लगा दें। फ्रंट नेक से लेके बैक में भी हमें ये लेस लगानी है और फिर आगे लेके इसे कंप्लीट करना है। देखिए पूरे नेक पर हमने लेस लगा दी है। इस तरीके से आप स्टेप बाय स्टेप पूरा neck design फॉलो करेंगे तो आप आसानी से ये neck design बना पाएंगे। अब देखिए एक बार हम ऐसे रफली मेज़र करेंगे कि कॉलर की लंबाई हमें कितनी चाहिए। देखिए टेप को इस तरीके से पूरे नेक पर घुमाएं और लंबाई मेज़रमेंट कर लें। यहाँ पर करीब 38 इंच लंबा हमें यहाँ कॉलर बनाना है, मतलब 38 इंच लंबी पट्टी चाहिए। ये एक इंच मैंने चौड़ी रखी है और 38 इंच लंबी है। इसको कपड़े के ऊपर चिपकाना है और इसके दोनों तरफ सिलाई जितना आए इतना कपड़ा हमें एक्स्ट्रा लेना है। देखिए इस तरीके से। अब इसके एक साइड हम यहाँ पहले फिर से लेस लगाएंगे। जो लेस हमने गले पर लगाई है सेम वही हम यहाँ पर कॉलर पे भी लगाएंगे।
कपड़े के सीधे साइड मैंने इसे रखा है। आधा इंच सिलाई का छोड़ के और उसके बाद ये लेस लगाना स्टार्ट करें। पूरी पट्टी पर हम ये लेस लगा देंगे। आप बिना लेस के भी ये कॉलर तैयार कर सकते हैं। अब देखिए इसको इस तरीके से फोल्ड करके और जो सिलाई दिख रही है उसी सिलाई के ऊपर ही हमें दूसरी सिलाई लगाकर इस पट्टी को यहाँ से बंद करना है। पूरी इस लंबी पट्टी को इस तरीके से एक साइड से हम बंद कर लेंगे। बंद करने के बाद अब सामने वाली साइड जो बंद है उसे कट करके और अलग कर लें। कट करने के बाद देखिए इसको फोल्ड करके और इस तरीके से एक बार अच्छे से आयरन करें और कॉलर वाली पट्टी को तैयार करें। देखिए इस तरीके से लेस लगाने के बाद सामने वाली साइड मैंने ओवरलॉक कर ली है। अगर आपके पास ओवरलॉक मशीन नहीं है तो आप एक बड़ी सिलाई लगाकर इसे फोल्ड कर लें। अब इस नेक पर हम ये कॉलर के शेप में पट्टी लगाएंगे। अब देखिए जितनी हमें तैयार लंबाई चाहिए वहाँ पर मैंने दोनों तरफ निशान लगाया है। यहाँ तैयार लंबाई मुझे सात इंच चाहिए, जैसे कि मैंने पहले ही कट किया था। अब उसके हिसाब से ये बीच में हमें पैच भी लगाना है। अब इस पैच के पूरे बाहर की तरफ मैंने आधा इंच कपड़ा एक्स्ट्रा छोड़ा है सिलाई के लिए। कॉलर पर भी आधा इंच कपड़ा एक्स्ट्रा है सिलाई के लिए। तो दोनों को आपस में इस तरीके से अच्छे से सेट करें और इस नेक लाइन के नीचे की तरफ रखें। देखिए जहाँ तक लंबाई है इस तरीके से दोनों को साथ में इस ग्लास शेप के नीचे रखें और किनारी पर सिलाई लगाकर इन दोनों को आपस में जोड़ दें। देखिए एक साइड यहाँ तक हमारा पैच फिक्स हो चुका है। अब हम इस कॉलर वाली पट्टी को कंटिन्यू रखेंगे। आधा इंच कपड़ा हमें सिलाई में दबाना है और एक इंच चौड़ा ये कॉलर बनाना है। देखिए बैक नेक पर भी हमें इसे कंटिन्यू रखना है, पूरी गोलाई में घुमाते जाएं और इसे आगे की तरफ ले लें। अब देखिए सामने वाली साइड भी हम आधा इंच कपड़ा पैच का सिलाई में दबाएंगे और इस तरीके से पट्टी को ओवरलैप करके यहाँ पर फिक्स करेंगे। जब तक ये कॉलर वाली पट्टी सभी जगह से फिक्स नहीं हो जाए ये सिलाई को कंटिन्यू रखें। अब देखिए जहाँ से मैंने स्टार्ट की थी वहीं जाके इसे ख़त्म किया है। ये we collar neck design तैयार हो चुका है। इसके साथ मैंने इस कुर्ती में पाकिस्तानी स्लीव्स बनाई है। पाकिस्तानी स्लीव्स की परफेक्ट cutting कैसे की जाती है नेक्स्ट वीडियो में आपके साथ शेयर करूंगी। आपको मेरा ये neck design कैसा लगा लाइक शेयर कमेंट करके ज़रूर बताएं। Thank you for watching this video.